दोस्तों, आज की इस video में हम रिपेयर करने वाले हैं इस bluetooth speaker को।
Welcome to MC Music World.
इसमें फॉल्ट ये है कि वैसे तो ये पूरी तरह से ऑन है, लेकिन जब हम मोबाइल के bluetooth फंक्शन में इसको सर्च करते हैं तो वहाँ पर इसका नाम शो नहीं होता।
Bluetooth mode.
इसी तरह के फॉल्ट को लेकर मेरे पास कई कमेंट्स आई हुई हैं, जिनमें यही सवाल पूछा गया है कि हमारा bluetooth speaker ऑन तो हो रहा है, लेकिन वो mobile phone से कनेक्ट नहीं हो पाता, या कभी-कभी कनेक्ट हो भी जाता है तो वो अपने आप ही डिस्कनेक्ट हो जाता है और फिर दोबारा कनेक्ट नहीं होता। और दोस्तों, ये हो सकता है कि आपके पास किसी अलग ब्रांड का या अलग मॉडल का bluetooth speaker हो जिसमें इस तरह का फॉल्ट आया हो, लेकिन दोस्तों सभी तरह के चाइनीज bluetooth speaker में एक ही तरह का सर्किट यूज होता है। भले ही उसके सर्किट बोर्ड का डिजाइन अलग हो, लेकिन जो मेन कंपोनेंट होते हैं वो लगभग सेम ही रहते हैं सभी में। तो ये सॉल्यूशन लगभग सभी चाइनीज स्पीकरों में काम करेगा। ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने वाली है, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ashoka tech। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वाले स्पीकर को कैसे खोलना है, इस पर मैंने एक वीडियो बना के चैनल पर अपलोड कर दी है, आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ओके, सबसे पहले हम स्पीकर और बैटरी के कनेक्शन डिस्कनेक्ट कर देते हैं। ये है स्पीकर का मेन सर्किट बोर्ड और ये जो आईसी है ये है इसकी मेन कंट्रोलर आईसी। इस स्पीकर में सारे फंक्शन इसी से कंट्रोल होते हैं। अब इसमें बाकी सभी सप्लाइयां बन रही हैं, स्पीकर ऑन भी हो रहा है, वॉइस भी ओके है, तो माइक्रो कंट्रोलर आईसी खराब होने के चांसेस बहुत कम है। देखिए इस साइड का ये सारा सेक्शन कहलाता है आरएफ सेक्शन। इस साइड की ये ज्यादातर पिनें ऑडियो के लिए यूज की गई हैं और इन आरजीबी एलईडी की सप्लाई वगैरह के लिए यूज की गई हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आप इस आईसी की सभी पिनों को ध्यान से देखिए, कोई भी पिन ड्राई नहीं होनी चाहिए। कई केस में ये देखा गया है कि बोर्ड पर अगर ज्यादा धूल मिट्टी जमा हो जाए तो रस्ट लगने से कई बार ये पिनें जो हैं ड्राई हो जाती है, सर्किट बोर्ड से सही से कनेक्ट नहीं होती हैं। अगर आपके पास इस तरह का कोई सर्किट बोर्ड रिपेयर होने के लिए आए तो सबसे पहले तो आप उसको क्लीन कीजिए, फिर उसके बाद सभी पिनों को दोबारा रीसोल्ड कीजिए। इस तरह के फॉल्ट कई बार इसी से ठीक हो जाते हैं, लेकिन इस बोर्ड में इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बोर्ड पूरी तरह से क्लीन है। अब हमारा ये फॉल्ट सिग्नल से रिलेटेड है तो हम आरएफ सेक्शन में ही इसको चेक करेंगे। अब पर्टिकुलर इसी बोर्ड की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए चाइना अब आरएफ सेक्शन में कोई ज्यादा पार्ट यूज करता ही नहीं है। अगर आपके पास इससे थोड़ा पुराने टाइम का अगर बोर्ड होगा तो आप यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे पीएफ वगैरह लगे होते हैं, तो हमें उन सभी पीएफ को चेक करना होता है शॉर्टिंग के लिए। लेकिन दोस्तों इस वाले बोर्ड में तो सिर्फ यहाँ पर एक क्रिस्टल ऑसिलेटर ही दिया गया है, तो इस बात की पूरी संभावना है कि ये क्रिस्टल ही खराब हो। दोस्तों ये क्रिस्टल ऑसिलेटर एक ऐसा कंपोनेंट है, इसको मल्टीमीटर से चेक करना पॉसिबल नहीं है, तो इसके लिए तो हमें इसको एक बार चेंज करके ही देखना पड़ेगा। ये आपको किसी भी पुराने बोर्ड में आसानी से मिल जाएगा, लगभग सभी bluetooth स्पीकरों में ये यूज होता ही है। बस आपको इसकी वैल्यू देखनी है और वैल्यू भी bluetooth स्पीकरों में दो ही होती हैं, एक 24 मेगाहर्ट्ज, एक 26 मेगाहर्ट्ज। तो हमारे इस वाले बोर्ड में ये 26 मेगाहर्ट्ज का लगा हुआ है। अब यहाँ पर मेरे पास एक पुराना टीजी 113 का बोर्ड है, इसमें भी ये क्रिस्टल 26 मेगाहर्ट्ज का लगा हुआ है। तो इस वाले क्रिस्टल को हम अपने इस बोर्ड में लगाकर देखेंगे।
अब इसको फिट करने से पहले हम इसको एक बार चेक करके देखेंगे।
Welcome to NC Music World. Bluetooth mode.
ये देखिए दोस्तों 005 ये इस स्पीकर का नाम है जो अब bluetooth सर्च में शो हो रहा है। अब इसको एक बार कनेक्ट करते हैं।
Connected.
लीजिए कनेक्ट भी हो गया। अब इसमें एक म्यूजिक चला कर देखते हैं। ओके, जैसा कि आप देख रहे हैं अब ये bluetooth speaker बिल्कुल ठीक हो गया है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको LIKE कर दीजिए और ऐसी ही रिपेयरिंग से रिलेटेड और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा दोस्तों, इस video में इतना ही। अगली video में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।